Maximum power transfer theorem, अधिकतम शक्ति संचरण प्रमेय। थ्योरम का स्टेटमेंट ये है कि अगर किसी सर्किट में लोड इम्पीडेंस लोड इम्पीडेंस और सोर्स इम्पीडेंस, यहाँ फ़िलहाल मान लीजिए एक, क्योंकि थेवेनिन थ्योरम के अकॉर्डिंग सर्किट बनाया हुआ है तो एक ही वोल्टेज सोर्स है और उसके सीरीज़ में इम्पीडेंस कनेक्ट है, तो हम इसी को सोर्स इम्पीडेंस की तरह ट्रीट करेंगे। तो Maximum Power Transfer Theorem ये कहती है कि किसी सर्किट में लोड इम्पीडेंस और सोर्स इम्पीडेंस जब एक दूसरे के संयुग्मी होते हैं यानी कॉन्जुगेट होते हैं तो लोड में मैक्सिमम पावर का ट्रांसफ़र होता है, मैक्सिमम पावर का ट्रांसफ़र होता है। तो ये अपन प्रूव करेंगे। इसका क्या मतलब है कि अगर Z equivalent को मान लीजिए हम लिखते हैं R equivalent plus J X equivalent, आप जानते हो कि नॉर्मल रेजिस्टेंस होता है उसकी प्रतिरोध को तो अपन R से डिनोट करते हैं, लेकिन C या L होते हैं उनकी प्रतिबाधाओं को अपन X से डिनोट करते हैं और इनके आगे जेओटा या फिर आयोटा अपन लगाते हैं जो कि कॉम्प्लेक्स टर्म को शो करता है। ये रियल नंबर होता है और इसको अपन, सॉरी, ये रियल पार्ट से, इसको रियल पार्ट से डिनोट करते हैं और इनकी प्रतिबाधाओं को अपन इमेजिनरी टर्म से डिनोट करते हैं। क्यों? क्योंकि उनके बीच में फेज डिफरेंस होता है, ठीक है। आर और सी और आर और एल के बीच में फेज डिफरेंस होने की वजह से अपन यहाँ पर जे टर्म लगाते हैं, ठीक है, ये तो अपन को पता ही है। तो मान लीजिए जेड इक्विवेलेंट की value R equivalent plus J X equivalent अगर है, तो ये थ्योरम ये कहती है कि जेड एल की जो वैल्यू है, तो मान लीजिए जेड एल का वैल्यू अपन मानते हैं R L plus J X L. So हमें क्या प्रूव करना है, we have to prove कि in case of maximum power transfer, यानी जब अधिकतम शक्ति संचरित होगी तो उस कंडीशन में जेड एल जेड इक्विवेलेंट का संयुग्मी होना चाहिए। According to this theorem Z equivalent और जेड एल एक दूसरे के संयुग्मी होने चाहिए। संयुग्मी का मतलब क्या है कि अगर ये वैल्यू दी हुई है तो उसका संयुग्मी क्या होगा, R equivalent minus J equivalent. यानी हमें ये साबित करना है कि Maximum Power Transfer वाली कंडीशन में जेड एल का मान R equivalent minus J X equivalent होगा। क्यों? क्योंकि x plus iota Y का संयुग्मी होता है x minus iota Y, तो हमें इसका संयुग्मी देखना है तो इसका संयुग्मी होगा ये, तो z equivalent है ये, इसका संयुग्मी जेड एल, हमें ये प्रूव करना है कब, जब Maximum Power Transfer होती है। तो सबसे पहले थेवेनिन वाले फिगर में देखते हैं ऊपर, तो इस फिगर, इस जो सर्किट बना हुआ है सर्किट के अंदर करंट कितनी फ्लो होगी, टोटल वोल्टेज का सोर्स इतना है और टोटल इंपिडेंस अपना इतना है। इक्वेशन वन और टू से वैल्यू रखेंगे तो वन से वैल्यू रखेंगे जेड इक्विवेलेंट की कितनी हो जाएगी, R equivalent plus J X equivalent plus Z L की वैल्यू कितनी हो जाएगी, R L plus J X L. दोनों रियल पार्ट को साथ में लिख दिया, जे ओटा कॉमन आ गया और दोनों इमेजिनरी पार्ट को साथ में लिख दिया। Power transfer to Z L, ये ध्यान रखिएगा हमेशा कि जो शक्ति संचरित होती है या जो पावर ट्रांसफ़र होती है, पावर ट्रांसफ़र का फॉर्मूला होता है आई आई स्क्वायर आर, ठीक है, हमेशा आई स्क्वायर आर होता है, यानी यहाँ पर कभी भी जेड नहीं आता है। इवन अगर ये लिखा हुआ है जेड एल तो भी यहाँ पर जेड एल का स्क्वायर नहीं आएगा, बल्कि जेड के अंदर अगर कोई रियल पार्ट है यानी कि प्रतिरोध है शक्ति हमेशा प्रतिरोध में से ही संचरित होती है तो फॉर्मूला हमेशा आई स्क्वायर are ही आएगा। तो जब हम लिख रहे हैं कि जेड एल को कितनी शक्ति संचरित होगी तो ये देखना है कि जेड एल में प्रतिरोध वाला पार्ट कौन सा है। तो हमें पता है कि जेड एल के अंदर क्या क्या पार्ट है, आर एल है और एक्स एल है, लेकिन हमें पता है कि ये तो कैपेसिटर या फिर इंडक्टर होगा। प्रतिरोध वाला पार्ट कौन सा है, केवल आर एल। तो शक्ति हमेशा केवल प्रतिरोध में से संचरित होती है, तो फॉर्मूला हो जाएगा आई स्क्वायर आर एल। अब आई स्क्वायर हमें लेना है और आई स्क्वायर आ जाएगा ये, तो ध्यान रखना यहाँ पे हम मोड का आई स्क्वायर लेंगे, मोड आई स्क्वायर। तो कोई भी क्वांटिटी जब ऐसे लिखी होती है तो उसका मोड आई स्क्वायर क्या होता है, देखो एक्स प्लस आयोटा वाई है, ठीक है। अगर सपोज करो एक्स प्लस आयोटा वाई है तो इसका जो मोड का स्क्वायर होता है वो मोड का स्क्वायर कैसे लिया जाता है, X square plus Y square, ठीक है। इसका मोड का स्क्वायर होता है X square plus Y square. ध्यान रखना A square plus B square plus two A B वाला फॉर्मूला नहीं लगेगा यहाँ पे, जो मैग्नीट्यूड लेते हैं वो इसी तरह से लेते हैं। तो जब आई स्क्वायर करेंगे तो ऊपर वाला टर्म तो रियल है तो एज it is उसका स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। साथ में आर एल से मल्टीप्लाई करना है तो ये आर एल भी आ गया। नीचे ये कंपोनेंट आपका पूरा एक्स प्लस ये जे ओटा की जगह आयोटा और ये वाई, ठीक है। ये वाला पार्ट हो जाएगा पूरा एक्स और ये वाला पार्ट हो जाएगा पूरा वाई, तो X square plus Y square करना है तो ये आ जाएगा X square plus Y square. और अब हमें चाहिए पावर मैक्सिमम, क्योंकि हेडिंग क्या है थ्योरम की, Maximum Power Transfer करना है। तो पावर के मैक्सिमम होने के लिए देखो, अब पावर मैक्सिमम मतलब पावर हमें बढ़ाना है, तो जितना पावर हमें बढ़ाना चाहते हैं तो ये वाली वैल्यू उतनी ही हमें क्या करनी पड़ेगी, घटानी पड़ेगी। अब ये वैल्यू हम मिनिमम करना चाहते, सॉरी ये वैल्यू हम मिनिमम करना चाहते हैं पावर को मैक्सिमम करने के लिए। तो पावर को मैक्सिमम करने के लिए दोनों टर्म को ज़ीरो तो नहीं कर सकते, क्योंकि दोनों टर्म अगर ज़ीरो हो जाएंगे तो टर्म इन्फिनिटी हो जाएगा, which is not possible. तो दोनों में से हम एक टर्म को, अ, ज़ीरो करते हैं। अब वो जो ये है टर्म, ये टर्म अपन ज़ीरो नहीं करेंगे क्योंकि हमें पता है कि हमें आर एल की ज़रूरत है, रेजिस्टेंस तो वहाँ पर होगा ही होगा। तो हम क्या करेंगे, सेकेंड टर्म को, अब सेकेंड टर्म को हम नेगेटिव नहीं कर सकते, क्यों, क्योंकि देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, स्क्वायर लिखा हुआ है। तो अगर अंदर कोई वैल्यू नेगेटिव हो भी गई, क्योंकि हमें तो इसकी वैल्यू कम से कम करनी है और बहुत कम वैल्यू का मतलब क्या होता है, नेगेटिव कर दो, लेकिन अगर हम इसकी वैल्यू को नेगेटिव करेंगे तो स्क्वायर होने की वजह से वो वैल्यू पॉजिटिव हो जाएगी। तो इसकी सबसे मिनिमम वैल्यू क्या पॉसिबल है, सबसे मिनिमम वैल्यू इसकी पॉसिबल है ज़ीरो, ठीक है। तो पावर के मैक्सिमम होने के लिए ये वाला टर्म हम क्या कर देंगे, ज़ीरो। ध्यान रखना ये वाला टर्म ज़ीरो नहीं करेंगे क्योंकि रेजिस्टेंस वहाँ पर कंपलसरी होता है, ये कंपोनेंट किसी इम्पिडेंस में हो या ना हो ज़रूरी नहीं है, लेकिन रेजिस्टेंस हमेशा वहाँ पर होता है। इम्पिडेंस में रेजिस्टेंस तो होता ही होता है, किसी भी सर्किट में रेजिस्टेंस होगा लोड पे, ठीक है। तो हम ये सेकंड वाला पार्ट ज़ीरो कर देंगे। अगर ये ज़ीरो कर देंगे तो यहाँ से एक्स एल की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक्स इक्विवेलेंट का माइनस साइन। तो एक इक्वेशन नंबर तो फोर मिल जाएगा, क्योंकि हमें क्या निकालना है, जेड एल की वैल्यू निकालनी है, और वो क्या था, R L plus J X L, ठीक है। तो ये एक तो एक्स एल की वैल्यू आ गई, एक्स एल की जगह क्या आ जाएगा हमारे पास, माइनस का ये, ठीक है। अब हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, आर एल की वो वैल्यू जिस पे पावर मैक्सिमम हो।
तो अब पावर का फॉर्मूला क्या आ जाएगा, पावर के अंदर, पावर के फॉर्मूले में देखो ये वाला पार्ट तो हो जाएगा ज़ीरो, रिमेनिंग टर्म को वापस लिख लेते हैं, ये रिमेनिंग टर्म को वापस लिख लिया। अब हमें क्या करना है, कीपिंग आर इक्विवेलेंट कांस्टेंट, क्योंकि हमें केवल लोड इम्पीडेंस की यानी आर एल की वो वैल्यू निकालनी है जिस पर पावर हमें मैक्सिमम मिले। तो हम आर इक्विवेलेंट को आर और ई इक्विवेलेंट को नहीं छेड़ेंगे, केवल आर एल को ही छेड़ेंगे। चेंज करते रहेंगे आर एल को, बार बार चेंज करते रहेंगे और चेक करते रहेंगे कि पावर कितनी आ रही है। तो एक वैल्यू आर एल की ऐसी मिलेगी जिस पर पावर हमें मैक्सिमम मिलेगी। We change R L and when P becomes maximum, यानी हम आर एल को चेंज करते हैं और जब पी का मान अधिकतम हो जाता है फॉर पर्टिकुलर वैल्यू, उस कंडीशन में D P by D R L का मान कितना होगा, ज़ीरो। क्यों होगा? क्योंकि आपको पता होगा कोई भी फंक्शन अगर उसका मान मैक्सिमम या फिर मिनिमम होता है तो उसका पहला अवकलन हमेशा ज़ीरो होता है। हमारे पास यहाँ पावर क्या है, मैक्सिमम, तो उसका पहला अवकलन क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। और हम अवकलन किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, आर एल के रिस्पेक्ट में, क्योंकि हम आर एल की ही वैल्यू को बार बार चेंज कर रहे हैं, बाकी सब टर्म्स को हमने कांस्टेंट रखा हुआ है। तो D by D R L P का वैल्यू रखेंगे, इक्वल टू ज़ीरो कर दिया। यहाँ पर ई इक्विवेलेंट स्क्वायर तो हमें पता ही है, तो पहले फर्स्ट फंक्शन का डिफ्रेंशिएशन करते हैं और नीचे वाले को कांस्टेंट रखते हैं। तो आर एल का अवकलन आर एल के रिस्पेक्ट में क्या हो जाएगा, वन, उस टाइम नीचे वाला टर्म एज इट इज़ आ गया, माइनस ऊपर वाले टर्म को एज इट इज़ रखा है, ठीक है, और नीचे वाले टर्म का अवकलन कर दिया तो इसका अवकलन कितना हो जाएगा, two R equivalent plus R L, और नीचे इसका पावर क्या हो जाएगा, फोर, ए बाई बी वाला फॉर्मूला लगाया, इक्वल टू ज़ीरो हो जाएगा। ये टर्म पूरा चला जाएगा इधर तो ये तो ज़ीरो हो जाएगा, और ऊपर वाले टर्म के अंदर ये एज इट इज़ रखा है और माइनस उस वाले साइड टर्म को दूसरे साइड भेज दिया। यहाँ पर ये वाला पार्ट से ये वाला पार्ट कैंसिल आउट हो जाएगा, इसकी पावर टू से ये पूरा एक टर्म कैंसिल हो जाएगा, रिमेनिंग टर्म यहाँ पर ये बराबर है, ठीक है, रिमेनिंग टर्म हमारे पास ये बचेंगे, आर एल की वैल्यू आ जाएगी आर इक्विवेलेंट, ठीक है, आर एल की वैल्यू आ जाएगी आर इक्विवेलेंट, तो जेड एल की वैल्यू हमें क्या मिल जाएगी, आर एल प्लस जो जे एक्स एल थी, फोर और फाइव, फाइव से हमें मिल रहा है आर इक्विवेलेंट, और इक्वेशन नंबर फोर में देख लेना, इक्वेशन नंबर फोर में हमें मिला था एक्स एल बराबर माइनस का एक्स इक्विवेलेंट, तो वो वैल्यू हमने यहाँ पर पुट कर दी, जिससे हमने ये साबित कर दिया कि अधिकतम शक्ति संचरण की अवस्था में, यानी in the case of maximum power transfer, जो जेड एल होता है वो जेड इक्विवेलेंट का संयुग्मी होता है, यानी जब ये दोनों संयुग्मी होते हैं तब जेड एल में से अधिकतम शक्ति संचरित होती है, और यही Maximum Power Transfer Theorem का स्टेटमेंट है।